नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाइएगा। दोस्तों आज हमारा पार्ट 26 है और इसमें हम देखेंगे दोस्तों 126 महत्वपूर्ण प्रश्नों को। उत्तराखंड, हिंदी, जीके, कंप्यूटर, आपको सब कुछ इसमें देखने को मिलेगा। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। ज़्यादातर प्रश्न आपके दोस्तों सही होंगे। बहुत से क्वेश्चन ऐसे हैं जो किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इस दृष्टि से दोस्तों ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। और इसके अलावा अगर आपने और पार्टों को नहीं देखा है वो भी आप दोस्तों प्ले लिस्ट में आकर आसानी से देख सकते हैं। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप आसानी से जुड़ सकते हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। उससे पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर दीजिए। हर रोज़ की तरह ही दोस्तों शुरुआत होगी हमारी उत्तराखंड से, बाकी बीच-बीच में सब कुछ आते रहेगा। मौलाराम तोमर ने किस शासक को महाप्रचंड भुजदंड कहा था? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। मेदिनी शाह को तो वैसे भी नहीं कर सकते, प्रदीप शाह, महीपति शाह या कीर्ति शाह। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी, महीपति शाह को मौलाराम तोमर ने महाप्रचंड भुजदंड कहा था। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की तीजन बाई के नाम से प्रसिद्ध है। उत्तराखंड की तीजन बाई दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा, एग्जाम में बन सकता है, गौरा देवी नहीं है, ये है कबूतरी देवी। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, उत्तराखंड की तीजन बाई, कबूतरी देवी। अगला, एड गुरु के नाम से प्रसिद्ध हैं, रस्किन बॉन्ड, प्रसून जोशी या जॉर्ज ग्रियर्सन। तो इसका उत्तर होगा यहाँ पर दोस्तों प्रसून जोशी को जाना जाता है एड गुरु ऑफ इंडिया के नाम से। अगला प्रश्न है, ब्यूटीफुल गढ़वाल किसकी रचना है? जिम कार्बेट या फिर रस्किन बॉन्ड, इनमें से ही है। तो जिम कार्बेट की नहीं है ये, ब्यूटीफुल गढ़वाल दोस्तों ये हो जाएगा रस्किन बॉन्ड की है। तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पहाड़ पर लालटेन, ये मंगेश डबराल का है। अगला है, राज्य की प्रथम महिला फिल्म निर्देशिका हैं। तो ये भी दोस्तों एग्जाम में बना था प्रश्न। तो इसका उत्तर होगा शालिनी शाह। राज्य की प्रथम महिला फिल्म निर्देशिका जो हैं वो हैं शालिनी शाह। तो ऑप्शन नंबर ए बनेगा इसका सही उत्तर। अगला, उत्तराखंड के किस जनपद में नैनी सैनी हवाई अड्डा स्थित है? तो नैनी सैनी हवाई अड्डा दोस्तों ये हमारा पिथौरागढ़ जनपद में, तो ऑप्शन नंबर सी बनेगा। 1990 के आसपास बना था नैनी सैनी हवाई अड्डा, जो कि पिथौरागढ़ में है। काफ़ी अच्छा, मतलब कि अच्छी जगह है इधर नैनी सैनी। अगला है, बाराहोती किस जिले में स्थित है? रुद्रप्रयाग, हरिद्वार, टिहरी या इनमें से कोई नहीं। अब दोस्तों ये इनमें से कोई नहीं। तो बाराहोती दोस्तों जो ये दर्रा है ये किसके बीच है दोस्तों? ये चमोली और पिथौरागढ़ के बीच है। तो चमोली और पिथौरागढ़ के बीच है, यहाँ पर ऑप्शन में कोई नहीं है, तो ये बनेगा हमारा डी। तो बारह होती दोस्तों याद रखना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, किसके बीच है ये भी प्रश्न बन सकता है। अगला प्रश्न है, टिहरी को किस शासक ने अपनी राजधानी बनाया? तो इसका क्षेत्र है दोस्तों सुदर्शन शाह ने टिहरी को अपनी राजधानी बनाया। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। सर्वप्रथम किस शासक ने अपने नाम से शहर की स्थापना की? तो ये की थी प्रताप शाह ने प्रताप नगर की। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का लिंगानुपात है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। उत्तराखंड का लिंगानुपात हो जाएगा एक हज़ार और ये नौ सौ तिरसठ, क्योंकि नौ सौ तिरसठ है तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो नौ सौ तिरसठ है उत्तराखंड का लिंगानुपात दो हज़ार ग्यारह के अनुसार। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला दोस्तों ये आपको चैट बॉक्स में बताना है। अभी जो पेपर हुआ था सचिवालय रक्षक का, उसमें भी पूछा गया था। अगला, रालम ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? तो रालम, हीरामणि, नामिक वहाँ की बहुत सारे हैं। दोस्तों इसका क्षेत्र यहाँ पर पिथौरागढ़ जनपद में है रालम ग्लेशियर, तो ऑप्शन नंबर ए बनेगा इसका सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, पांडुकेश्वर ताम्रपत्र किस भाषा में लिखे गए हैं? तो पांडुकेश्वर दोस्तों ये लिखे गए हैं संस्कृत में, तो ऑप्शन नंबर सी बनेगा इसका सही उत्तर। दोस्तों कुछ आसान कुछ मुश्किल प्रश्न आपको इसमें देखने को मिलेंगे। अगला प्रश्न है, सहस्त्रधारा जलप्रपात किस नदी के समीप है? यमुना नदी, टोंस नदी, बाल्दी नदी या फिर गंगा नदी? तो दोस्तों इसका क्षेत्र क्या बाल्दी नदी देहरादून में है सहस्त्रधारा जलप्रपात। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कौन सी, कौन सा व्यक्ति गुमानी कवि के नाम से विख्यात है? अब सभी दोस्तों यहाँ पर पंत हैं, सुमित्रानंदन पंत, गोविंद वल्लभ पंत, रमेश पंत या लोकरत्न पंत। तो लोकरत्न पंत हो जाएगा दोस्तों इसका सही उत्तर, option number B Lokratna Pant, Lakshmi Nandan Pant, ये सब गुमानी कवि को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, व्यास गुफा स्थित है। दोस्तों गुफाओं से प्रश्न अक्सर बनते हैं एग्जाम में, ये गुफा कहाँ है, वो गुफा कहाँ है। तो व्यास गुफा दोस्तों अब चार धाम दिए हुए हैं, तो व्यास गुफा दोस्तों ये है हमारा ऑप्शन नंबर ए बद्रीनाथ के पास, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, कुमाऊं परिषद का गठन हुआ। अब दोस्तों कुमाऊं परिषद से लगभग लगभग एक एग्जाम छोड़ के प्रश्न आता है, आप देख सकते हैं पुराने पेपरों में। ये हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ सोलह में, तीस सितंबर उन्नीस सौ सोलह को कुमाऊं परिषद का गठन हुआ था, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। फिर दस साल बाद यानी कि उन्नीस सौ छब्बीस में कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में विलय भी हो गया था। अगला, चित्रकांठा बुग्याल किस जनपद में स्थित है? चित्रकांठा बुग्याल तो दोस्तों ये उत्तरकाशी में नहीं है, ये है चमोली में। तो चित्रकांठा बुग्याल दोस्तों ये है हमारा कहाँ, चमोली जनपद में, ऑप्शन नंबर ए बनेगा इसका सही उत्तर।
अगला प्रश्न है, सुदमन कड़ुआ, सुदमन या कड़वा आभूषण पहना जाता है। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। तो ये दोस्तों ये पहना जाता है पैर में, तो ऑप्शन नंबर सी बनेगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, मानव उत्थान सेवा समिति के संस्थापक हैं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा सतपाल महाराज, तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर दीजिए और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अभी यहाँ पर हिंदी है, फिर उसके बाद फिर उत्तराखंड, बीच बीच में फिर इस तरह से प्रश्न आते रहेंगे। तो अगला प्रश्न है दोस्तों, ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। वे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जुड़ते हैं तथा शब्द के अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? समास तो हो नहीं सकता दोस्तों, उपसर्ग और प्रत्यय में टक्कर है। तो यहाँ पर है शब्द के अंत में तो प्रत्यय, अगर वहीं पर वे शब्दांश जो शब्द के प्रारंभ में जुड़ते हैं तथा शब्द के अर्थ में परिवर्तन, तो ये हो जाएगा उपसर्ग। तो इसका उत्तर बनेगा दोस्तों प्रत्यय। अगला प्रश्न है यहाँ पर इक, अभी दोस्तों इक वाला भी पूछा गया था प्रत्यय, आपने देखा होगा ये एक किसमें कुछ एग्जाम में बना था अभी हाल ही में। तो निम्न शब्द में इक प्रत्यय लगने से बने हैं, निम्नलिखित पद जो हैं ये इक प्रत्यय लगे हैं, कौन सा पद गलत है? भौमिक, दैविक, पक्षिक या फिर सामाजिक। दोस्तों भौमिक में लगा है, दैविक में भी लगा है, सामाजिक, समाधानिक, सामाजिक ये भी लगा है। तो इसका उत्तर बनेगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर ए पक्षिक। अगला प्रश्न है कमरा कसना, नहीं नहीं कमरा तो नहीं कसते ना, कमर कसना, कमरा तो नहीं कसते, कमर कसना मुहावरा का अर्थ है तैयार होना, जोश में आना और कमर से बीमारी, सहारा की जरूरत। तो ये होगा तैयार होना, ये हो जाएगा, बाकी कमर से बीमारी सब कुछ नहीं। अगला अंधे के हाथ बटेर लगना का अर्थ है, अंधे के हाथ बटेर लगना, अचानक कोई लाभ होना, अंधा भी अपना लक्ष्य प्राप्त कर लेता है, बिना परिश्रम के सफलता मिल जाना या फिर भाग्य से कोई वस्तु मिल जाना। अब दोस्तों यही बनेगा कि भाग्य से कोई वस्तु मिल जाना, अंधे के हाथ बटेर लग गए। अगला उल्टी गंगा बहाना का अर्थ यहाँ पर आपको बताना दोस्तों, इसका अर्थ क्या होगा इस मुहावरे का। उल्टी गंगा बहाना, अपनी बात से स्वयं को नुकसान पहुंचाना, परंपरा के विपरीत कार्य करना, निश्चित चाल के विपरीत कार्य करना, ये भी कुछ सही नहीं लग रहा। बिना सोचे विचारे कार्य करना, इसमें भी मजा नहीं आया। तो परंपराओं के विपरीत चलना ये हो जाएगा उल्टी गंगा बहाना, तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा इसका उत्तर। अगला है घाट घाट का पानी पीना, शिक्षा ग्रहण करना, ऐसा तो बिल्कुल हो सकता है कि अलग अलग स्कूल में पढ़ा नहीं। तीर्थ यात्रा करना, निर्धन होना, ये भी नहीं। घाट घाट का पीना यानी कि मारा मारा फिरना, तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा घाट घाट का पीना, पानी पीना या अनुभवी होना या मारा मारा फिरना। अगला ढाक के वही तीन पात होने का अर्थ है, ढाक के वही तीन पात, सदा एक सा, यत्नपूर्वक करना, उटपटांग कार्य करना, निर्धन होना। तो दोस्तों ये बनेगा सदा एक सा, ढाक के वही तीन पात हो मतलब कि सदा एक से।
अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर कुछ कारक के प्रश्न है जो कि महत्वपूर्ण है एग्जाम की दृष्टि से। अतिथि के लिए चाय लाओ, कोई अतिथि आ गए तो कहा कि आपसे अतिथि के लिए चाय लाओ। अतिथि मतलब जिनके आने की तिथि निश्चित ना हो, अतिथि। इस वाक्य में अतिथि के लिए, यहाँ पर दोस्तों के लिए है, इसको हमें पकड़ना है, बाकी उत्तर निकालना है, बाकी चाय पानी होती रहेगी। तो अतिथि के लिए कर्ता ने कर्म को अपादान से करण से द्वारा नहीं, संप्रदान के को लिए, तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा इसका सही उत्तर दोस्तों, संप्रदान। अगला प्रश्न है, बच्चा पेन से लिखता है, पद बताएं कौन सा होगा इसमें। बच्चा पेन से लिखता है, बच्चा भी लिखता है, बड़े भी लिखते हैं, सभी लिखते हैं दोस्तों पेन से ही। तो ये कर्ता ने तो होगा नहीं, कर्म को बच्चा संप्रदान के को लिए नहीं, बच्चा करण से द्वारा, तो इससे लिखता है, तो ये बनेगा दोस्तों करण कारक, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, मैं कुछ का कुछ लिख दिया, मैं किस संबंधी अशुद्धि है। कुछ का कुछ लिख दिया नहीं, ये वचन हो जाएगा दोस्तों, वचन संबंधी। मैं कुछ का कुछ लिख दिया होगा, वचन संबंधी अशुद्धि। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड से प्रश्न है, कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं उनसे हम प्रश्नों को देखेंगे, बाकी और अभी उत्तराखंड के प्रश्न आएंगे तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। तो अगला प्रश्न है यहाँ पर, तुम चुप क्यों रहे केदार नामक पुस्तक के लेखक हैं। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। शेखर पाठक ये तो है ही है, महत्वपूर्ण एग्जाम में आता है इनसे। विद्यासागर नौटियाल ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इनसे भी प्रश्न बनता है विद्यासागर नौटियाल। मदन चंद्र भट्ट हिमालय के इतिहास इनकी पुस्तक है। उत्तराखंड में कुली बेगार शेखर पाठक, टिहरी की कहानियाँ विद्यासागर नौटियाल। तो इसका सूत्र है दोस्तों हृदय जोशी की है, तुम चुप क्यों रहे केदार, तो एग्जाम में बन सकता है। अगला प्रश्न है, ये भी दोस्तों बन सकता है, महत्वपूर्ण है। वीर केसरी के रचनाकार हैं। वीर केसरी के दोस्तों मुकुंदीलाल मौलाराम नहीं है, इसका यह उत्तर है पंडित शिवराम, क्योंकि जौनसार बाबर से संबंधित है पंडित शिवराम भी। वीर केसरी भी शहीद हो गए थे 1945 में, तो वीर केसरी के रचनाकार है दोस्तों ये हो जाएगा इसका पंडित शिवराम। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस का नेपाली भाषा में अनुवाद किसने किया? धर्मानंद जमलोक या भानुभक्त? दोस्तों ये क्या था, भानुभक्त ने, तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों, इस प्रश्न को आपको निश्चित रूप से याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। गढ़वाली चित्रशैली एक सर्वेक्षण पुस्तक के लेखक हैं। बहुत ज़्यादा दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है, गढ़वाली चित्रशैली एक सर्वेक्षण पुस्तक के लेखक हैं, एग्जाम में बन सकता है। यशवंत कटोच, मुकुंदीलाल, बद्रीदत्त पांडे या सुधर मठपाल। तो दोस्तों इसका सही उत्तर बनेगा यशवंत सिंह कटोच। अभी इनसे प्रश्न आया था एग्जाम में, तो ये भी आपको याद रखना है, यशवंत सिंह कटोच की है गढ़वाली चित्रशैली एक सर्वेक्षण। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में आ सकता है, आएगा ही आएगा। अगला प्रेमी पथिक रचना है, अब दोस्तों एक प्रेमी पथिक रचना है वो प्रसाद की भी है, जयशंकर प्रसाद की, वो भी हमारे सिलेबस में है, जयशंकर प्रसाद भी हिंदी वाले में। और प्रेमी पथिक हो जाएगा दोस्तों तोता कृष्ण गैरोला, तो ऑप्शन नंबर ए बनेगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम पंजीकृत स्कूल शेरवुड, गुरु राम राय, डीएवी कॉलेज या फिर दून स्कूल। तो शेरवुड तो दोस्तों नैनीताल में है, बाकी गुरु राम राय, दून स्कूल, डीएवी ये सभी देहरादून में है। तो भारत का प्रथम पंजीकृत स्कूल हो जाएगा दोस्तों ये दून स्कूल, तो ऑप्शन नंबर सी बनेगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। दोस्तों ये सीरीज हमारी हर रोज दिन में दो बजे आती है। अगला प्रश्न यहाँ पर, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय को डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा किस वर्ष मिला? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी, एग्जाम में आपको बन सकता है। तो गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय को दोस्तों डीम्ड विश्वविद्यालय का दिया गया दर्जा दिया गया था ये उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ बासठ में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और एग्जाम में आपको निश्चित रूप से देखने को प्रश्न मिल सकता है। स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ दो में, हरिद्वार आ गया था, पहले उन्नीस सौ में स्थापना हुई थी पंजाब के गुजरांवाला में। अगला प्रश्न है यहाँ पर, शिक्षकों के प्रशिक्षण हेतु माइक्रोसॉफ्ट अकादमी की स्थापना कहाँ पर की गई है? हल्द्वानी, नैनीताल या फिर देहरादून में? दोस्तों इसका सही उत्तर बनेगा हमारा देहरादून। अगला प्रश्न है, ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, उत्तराखंड आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? ऋषिकेश, नैनीताल, हरिद्वार या देहरादून? तो दोस्तों ये है हमारा देहरादून में, ऑप्शन नंबर सी। अगला है उत्तराखंड के प्रथम मुख्य सचिव। अब दोस्तों ये एक बार तो आया नहीं है एग्जाम में, कई बार एग्जाम में आया है। उत्तराखंड के प्रथम मुख्य सचिव दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, अजय विक्रम सिंह। उत्तराखंड के प्रथम मुख्य सचिव अजय विक्रम सिंह। और वर्तमान में कौन है ये आपको चैट बॉक्स में बताना है। वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्य सचिव कौन है ये दोस्तों आपको चैट बॉक्स में बताना है। और इसका उत्तर रहेगा अजय विक्रम सिंह। अगला प्रथम अशोक चक्र प्राप्त करता है हमारे राज्य के मेजर शैतान सिंह दोस्तों, परमवीर चक्र। तो इसका क्षेत्र बनेगा हमारा भवानी दत्त जोशी को दिया गया था प्रथम अशोक चक्र। हमारे राज्य के व्यक्ति जो जिनको कि प्रथम अशोक चक्र दिया गया था भवानी दत्त जोशी को। अगला उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष। अब दोस्तों यहाँ से भी प्रश्न अक्सर एग्जाम में आता है, स्थापना कब हुई, कहाँ हुई, बाकी विभाजन, बाकी इनसे प्रश्न बनते रहता है। तो उत्तराखंड क्रांति दल के दोस्तों प्रथम अध्यक्ष हो जाएगा D D Pant, Devi Dutt Pant, option number A. और अभी दोस्तों आपने ये मथुरा प्रसाद बमराड़ा वाला ये भी ऑप्शन में बना था कुछ, जो सचिवालय का हुआ था उसमें मुझे कुछ याद आ रहा है, कहीं ऑप्शन में देखा था उसमें बना था ये, जब पेपर मैंने दिया था। अगला प्रश्न है उत्तराखंड से, अब इनका देखना पड़ेगा कि इनका संबंध किससे था, अगर आपको पता हो तो चैट बॉक्स में बताएगा, मथुरा प्रसाद बमराड़ा का। अगला है उत्तराखंड से प्रथम थल सेना अध्यक्ष कौन थे? उत्तराखंड से प्रथम थल सेना अध्यक्ष बिपिन रावत दोस्तों नहीं, क्योंकि ये बाद में, उससे पहले दोस्तों देवेंद्र जोशी तो ये तो नौसेना वाले हैं, अनिल धस्माना ये भी नहीं, ये तो रॉ, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ये विपिन चंद्र जोशी, ये उन्नीस सौ चौरानबे के आसपास बने थे। ये दनिया जो अल्मोड़ा में है वहाँ से इनका संबंध है, तो विपिन चंद्र जोशी हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला है भारत रत्न से विभूतित विभूषित उत्तराखंड के एकमात्र विभूति का नाम है। तो अभी तक दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर गोविंद बल्लभ पंत, उन्नीस सौ सत्तावन में दिया गया था, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन। अब बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अभी उत्तराखंड और आएगी और हिंदी, कंप्यूटर, तो सब कुछ आपको देखने को मिलेगा, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर से कर दीजिए। और भी पार्ट अगर आपने नहीं देखे हैं तो उन्हें भी आप लिस्ट में आके आसानी से देख सकते हैं। तो अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर, दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया? जजिया करण दोस्तों, जजिया कर आपने पढ़ा होगा, औरंगजेब ने भी लगाया था, बाकी और उन्होंने जैसे बाज बहादुर चंद। ये जो दोस्तों यहाँ पर दिल्ली के सुल्तान ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया। तो दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक नहीं है, ये दोस्तों फिरोज तुगलक। तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर, फिरोज तुगलक ने लगाया था, फिरोज शाह तुगलक ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर। अगला प्रश्न है, चंगेज खां का मूल नाम था। दोस्तों इसका जो मूल नाम था चंगेज खां का, ये था तेमुचीन। तेमुचीन बनेगा इसका सही उत्तर। अगला है, भारत में मुस्लिम राज का संस्थापक माना जाता है, बाबर, अकबर, गौरी या फिर इल्तुतमिश। तो ये भारत में मुस्लिम राज का दोस्तों जो संस्थापक माना जाता है, तो इसका उत्तर है दोस्तों गौरी। तो ऑप्शन नंबर ए बनेगा इसका सही उत्तर, मोहम्मद गौरी माना जाता है। अगला प्रश्न है, किसने इक्तादारी प्रथा चलाई? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, किसने इक्तादारी प्रथा चलाई? फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, गयासुद्दीन बलबन या फिर इल्तुतमिश। तो इक्तादारी दोस्तों ये बनेगा इसका सही उत्तर इल्तुतमिश। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, लाख बख्श के नाम से जाना जाने वाला, लाख बख्श नाम से जाना जाने वाला भारतीय शासक कौन था? तो ये हो जाएगा दोस्तों लाख बख्श, यानी कि लाखों का देने वाला कह सकते हैं लाख बख्श। तो ये बनेगा दोस्तों हमारा इसका सही उत्तर कुतुबुद्दीन ऐबक। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, पुस्तक है एक महत्वपूर्ण है पुस्तक the story of the integration of the Indian states किसने लिखी है? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। B N Rao, Krishna Menon, V P Menon या फिर सी राजगोपालाचारी। तो दोस्तों ये लिखी है वी पी मेनन ने। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, the story of the integration of the Indian status. अगला है, 1932 के पूना समझौते के साथ किसका सीधा संबंध था? दोस्तों 1932 में होता पूना समझौता और भीमराव अंबेडकर की महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। ये जगह भारतीय दलित वर्ग के लिए, मजदूर वर्ग महिलाओं नहीं, दलित वर्ग के लिए था। अगला प्रश्न है यहाँ पर, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान निम्नलिखित में से किसने फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई? फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई, ये तो बनाई थी दोस्तों बोस ने नहीं, राज बिहारी बोस ने नहीं, सुभाष चंद्र बोस ने बनाई थी। तो ऑप्शन नंबर सी बनेगा दोस्तों इसका सही उत्तर, सुभाष चंद्र बोस।
अगला प्रश्न दोस्तों, अब हम देखेंगे यहाँ पर कुछ उत्तराखंड के महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। कोई आपसे पूछे कि उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्र में एक नाली जमीन कितने वर्ग मीटर के बराबर होती है, तो ये हो जाएगा 200 वर्ग मीटर के बराबर। तो ये भी एग्जाम में बन सकता है प्रश्न, पटवारी में भी आते हैं इस तरह के प्रश्न। तो 200 वर्ग मीटर हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला है, उत्तराखंड में राजकीय डिजाइन केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। बाकी ऑप्शन रहेंगे श्रीनगर, कुछ भी रह सकता है एग्जाम में ऑप्शन, पर आपको सीधे उत्तर याद रखना है। उत्तराखंड में राजकीय डिजाइन केंद्र दोस्तों ये हो जाएगा काशीपुर उधम सिंह नगर में, तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, ललित कला अकादमी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो ये हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ चौवन में। ललित कला अकादमी एग्जाम में पूछा गया था, तो महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न यहाँ पर, महात्मा गांधी ने उत्तराखंड के किस स्थान को भारत का स्विट्जरलैंड कहा था? तो एग्जाम में बन सकता है। तो कौसानी आपको याद रखना है, महात्मा गांधी ने उत्तराखंड के जो कौसानी है दोस्तों यहाँ स्विट्जरलैंड कहा था, महात्मा गांधी को बहुत ज़्यादा पसंद आया था। अगला, कार्बेट राष्ट्रीय पार्क, कार्बेट राष्ट्रीय पार्क भारत का कौन सा राष्ट्रीय पार्क है? दोस्तों भारत और एशिया का ये प्रथम पार्क है, फिर हमारे राज्य का तो क्यों ना होगा, नैनीताल और पौड़ी जनपद में है। तो ये जाएगा दोस्तों यहाँ पर प्रथम 1936 में स्थापना हुई थी, 8 अगस्त 1936 को दोस्तों कार्बेट नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में 5 सितंबर को शहीद दिवस कहाँ मनाया जाता है? तो 5 सितंबर को क्या मनाया जाता है? शिक्षक दिवस, और सल्ट अल्मोड़ा में मनाया जाता है दोस्तों। ये हो जाएगा यहाँ पर 5 सितंबर को मनाया जाता है शहीद दिवस सल्ट अल्मोड़ा में, क्योंकि 5 सितंबर 1942 को हुई थी ये सल्ट वाली जो घटना थी, 5 सितंबर 1942 को, तो ये जाएगा सल्ट अल्मोड़ा में। अगला, उत्तराखंड के विभिन्न स्थानों में से उत्तरायणी मेला मनाया जाता है। दोस्तों उत्तरायणी मेला जब घुघुतिया होता है 14 जनवरी को, उस दिन ये मनाया जाता है। तो उत्तरायणी मेला दोस्तों बागेश्वर से संबंधित है, बागेश्वर। अगला है, टिंचरी माई का वास्तविक नाम क्या था? तो टिंचरी माई, अब दोस्तों टिंचरी माई का जो वास्तविक नाम था यह था दीपा नौटियाल। दीपा देवी, ठगुली देवी सभी के नाम है। और टिंचरी माई दोस्तों एक पुस्तक भी लिखी है टिंचरी माई, वो लिखी है कुलदीप रावत ने, कुलदीप रावत ने लिखी है टिंचरी माई पुस्तक है एक, तो वो भी बन सकता है। तो ये हो जाएगा यहाँ पर दीपा नौटियाल। अगला है, उत्तराखंड चाय विकास बोर्ड का मुख्यालय स्थित है। दोस्तों ये अल्मोड़ा में है, 2004 में इसकी स्थापना हुई थी। उत्तराखंड चाय विकास बोर्ड धारानौला अल्मोड़ा में है, धारानौला अल्मोड़ा में है उत्तराखंड चाय विकास बोर्ड, तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, मैं भी कुछ दिन पहले ही कि मैंने देखा नहीं था लेकिन खाली पढ़ा था कि यहाँ पर अल्मोड़ा में है, बाकी कुछ दिन पहले मैंने इसे देखा था कहाँ पर करके धारानौला में। अगला, चमोली जिले का मुख्यालय स्थित है। दोस्तों यह है गोपेश्वर में, क्योंकि बाढ़ के कारण फिर जब बाढ़ आ गई थी तो उसके बाद गोपेश्वर में बनाया था।
अगला है, कालिदास का जन्म स्थल किस स्थान को माना जाता है? दोस्तों यह है कविल्ठा कालीमठ रुद्रप्रयाग को, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, गढ़वाल मंडल में कुल कितने जनपद हैं? तो सात जनपद हैं और पौड़ी ऐसा जनपद है जो जिसकी सीमा सात जनपदों के साथ लगती है। अगला, टनकपुर का पुराना नाम। दोस्तों टनकपुर, इसका नाम है ग्रास्टिनगंज, एग्जाम में पूछा जा सकता है। टनकपुर का पुराना नाम ग्रास्टिनगंज। टनकपुर को किसने बसाया? तो मिस्टर टलक ने बसाया था, फिर टनकपुर नाम पड़ा। ब्रह्मदेव मंडी टनकपुर में ही है। जो पूर्णागिरी माता का जो मंदिर है वो भी टनकपुर में ही है, जहाँ की उत्तराखंड का सबसे लंबी अवधि वाला जहाँ मेला लगता है उत्तराखंड में, चैत्र माह में, मतलब कि दो माह तक, चालीस पैंतालीस दिन मान सकते हैं लगभग, तो भी पूछा था एग्जाम में। अगला, किस जनजाति के लोगों के लिए चैत्र नवरात्र का त्यौहार सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है? तो दोस्तों ये हो जाएगा हमारा बोक्सा जनजाति के लिए चैती त्यौहार इनके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है बोक्सा के लिए, तो याद रखना है आप, आप लोगों को। अगला प्रश्न है यहाँ पर, काशीपुर उधम सिंह नगर में किस त्यौहार पर बाला सुंदरी देवी में बड़ा मेला लगता है? दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, पिछली बार बीपीडीओ में बना था इससे संबंधित प्रश्न। और ये दोस्तों लगता है अब पंचमी, अष्टमी, समतसर पर्व या फिर ये नवमी, ये जो है दोस्तों अष्टमी के दिन लगता है, तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के अतरौली नामक स्थान पर किस दिन मेला लगता है? उत्तराखंड के अतरौली नामक स्थान पर किस दिन मेला लगता है? दोस्तों ये लगता है यहाँ पर रामनवमी को, तो ऑप्शन नंबर ए बनेगा इसका सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, पंडित नैन सिंह रावत। दोस्तों ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, मुनस्यारी से इनका संबंध है। पंडित नैन सिंह रावत, दोस्तों इनका संबंध हो जाएगा यहाँ पर पंडित नैन सिंह रावत। अब सर्वेक्षक थे लेकिन यहाँ पर तो वैज्ञानिक ऑप्शन नंबर सी कर सकते हैं। फिर पंडित नैन सिंह रावत का संबंध सर्वेक्षक है तो वैज्ञानिक कर लेते हैं यहाँ पर, क्योंकि ऑप्शन में कुछ है नहीं इस तरह का। अगला, निम्न में से कौन सी बोली पूर्वी कुमाऊनी के अंतर्गत नहीं आती? कौन सी बोली पूर्वी कुमाऊनी के अंतर्गत नहीं आती है? अब सिराली आती है दोस्तों, सौराली, अस्कोट क्षेत्र, पिथौरागढ़ में कुमाई ये भी आती है, तो रज भैंसी हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, ग्रियर्सन ने भारत की भाषा सर्वेक्षण पुस्तक में, ये भी दोस्तों परीक्षावाणी में चैप्टर है ये भाषा वाला, अगर आपने पढ़ा है तो आप निश्चित रूप से उत्तर दे पाएंगे यहाँ पर। तो ग्रियर्सन ने भारत की भाषा सर्वेक्षण पुस्तक में मध्य पहाड़ी को कितनी बोलियों का उल्लेख किया है? तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, बन सकता है एग्जाम में, तो ये हो जाएगा दोस्तों इक्कीस, तो ऑप्शन नंबर सी बनेगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, अस्कोटी बोली मुख्यतः बोली जाती है, तो अस्कोट दोस्तों कहाँ है? तो पिथौरागढ़ में है, तो आंख बंद करके आप उत्तर लगा सकते हैं पिथौरागढ़। अस्कोट वन्य जीव विहार की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ छियासी में हुई थी, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी तत्व सौर्याली के संबंध में सकती है। तो सौर्याली दोस्तों ये भी पिथौरागढ़ में है। पिथौरागढ़ के सौर परगने में बोली जाती है, ये भी सही है। औकारांत की प्रवृत्ति मिलती है, ये भी सही है। नकार की प्रधानता ये भी है। नकार की प्रधानता है तो सही है, पर अभाव पाया जाता है तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि प्रधानता है तो अभाव क्यों पाया जाएगा फिर। ऑप्शन नंबर डी बनेगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन पहाड़ी भाषाओं की उत्पत्ति दर्द या खस से मानते हैं? अब बहुत कम अभ्यर्थी इसको सही कर पाएंगे, और जो इसको सही कर पाएंगे दोस्तों अगर माना एग्जाम में आता है तो निश्चित रूप से आपको फायदा होने वाला है। फिर तो ऑप्शन भी देखिए, तगड़े तगड़े ऑप्शन है, धीरेन्द्र वर्मा, जॉर्ज ग्रियर्सन, भोला शंकर ये और सुनीति कुमार। तो ये जाएगा दोस्तों Suniti Kumar, option number C बनेगा इसका सही उत्तर। पहाड़ी भाषाओं की उत्पत्ति खस या दरद से मानते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, कौन गढ़वाली की उत्पत्ति सौर सैनी से मानते हैं? गढ़वाली की उत्पत्ति सौर सैनी से भोला शंकर व्यास और धीरेन्द्र वर्मा ये दोनों मानते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी बनेगा दोस्तों इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, तिब्बत तथा नेपाल की सीमा से लगे उत्तराखंड के सीमावर्ती क्षेत्रों में प्रमुखता से बोली जाने वाली बोली है। अब दोस्तों यहाँ पर पंजाबी है, जौनसारी है, टिहरी वाली, जौनसारी कतई दूर हो गया, पंजाबी फिर हम कर नहीं सकते, क्यों, ये जगह यहाँ पर भोटिया। अगला प्रश्न है, लोकप्रिय कविता लंगड़ी किरण के रचयिता कौन है? तो लंगड़ी किरण दोस्तों ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, इनसे बन सकता है प्रश्न। तो ये जाएगा दोस्तों यहाँ पर लीलाधर जगूड़ी, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा लीलाधर जगूड़ी। लंगड़ी किरण पार्थ सारथी डबराल का है, कालाजार उपन्यास है, कालाजार उपन्यास। अगला, नीलांबर पंथ का संबंध किससे है? दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, नीलांबर पंथ का संबंध किससे है? तो ये जाएगा दोस्तों अंतरिक्ष वैज्ञानिक हैं नीलांबर पंत, ये आपको याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो भूवैज्ञानिक दोस्तों ये भूविज्ञान से खड़क सिंह वल्दिया का संबंध है। औषधि विज्ञान से दीवान सिंह भाकुनी का संबंध है, औषधि विज्ञान से ये भी बन सकता है। पीपीडीओ बना था दीवान सिंह भाकुनी का संबंध है। बस इसी तरह से ऑप्शन होंगे, पर एक जगह औषधि विज्ञान ऑप्शन होगा, उसी को टिक करना होगा, मतलब अगली बार फिर कहीं और जगह बनेगा तो, क्योंकि पिछली बार बना था प्रश्न। अगला है, निम्नलिखित में से किस भाषा को कुमाऊनी और गढ़वाली का मिला जुला रूप कहा जाता है? दोस्तों ये हो जाएगा मच जोहारी नहीं होगा, ये मचकुमैया होगा इसका सही उत्तर, तो ऑप्शन नंबर बी। अगला है, राज्य में कब से किसान प्रोत्साहन योजना लागू हुई? तो ये दोस्तों हरीश रावत के समय से हुई थी, 2014 से हो जाएगा इसका सही उत्तर, तो ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर दीजिए और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगला प्रश्न है, देवनागरी का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ है। अभी तो दोस्तों क्या पूछा था, राज्य दिया था, अभी आपने जब मैंने आपको परसों वाला पेपर दिया था वो अब यहाँ पर गुजरात था उसका उत्तर कि देवनागरी लिपि का प्रयोग कहाँ हुआ है। एक बार दोस्तों यूके पीएससी ने, यूके त्रिपल ने, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने इस प्रश्न को पूछा था कि देवनागरी का जो प्रथम प्रयोग हुआ है किसके शिलालेख में हुआ है। तो दोस्तों ये हुआ है राजा, गुजरात के राजा जय भट्ट के शिलालेख में, जो कि सातवीं आठवीं शताब्दी का है। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूरा याद रखेगा, बन सकता है प्रश्न है। तो राजा जय भट्ट के शिलालेख में हो जाएगा। बाकी जिन्होंने नहीं पढ़ा है तो ऑप्शन देखिए फिर गजब के हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, मराठी और नेपाली किस लिपि में लिखी जाती है? मराठी और नेपाली, पर आपको ये तो करना नहीं है, गुरुमुखी क्योंकि पंजाबी, ये हो जाएगा दोस्तों देवनागरी। तो देवनागरी में लिपि में लिखी जाती है मराठी और जो है नेपाली। अगला प्रश्न दोस्तों, ये भी यहाँ पर हिंदी से प्रश्न है, कल्पवास का अर्थ क्या होता है? दोस्तों ये हिंदी का प्रश्न है और आपको यहाँ पर बताना है कल्पवास का क्या अर्थ होता है। कुछ समय के लिए गृह त्याग, तपस्या करना या फिर स्वास्थ्य के लिए कहीं पर रहना। तो ये हो जाएगा दोस्तों कुछ समय के लिए गृह त्याग। तो इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में बन सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए होगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, द्रव्य का उपयुक्त अर्थ होगा। अब इसमें भी कई अभ्यर्थी गलत करेंगे, धन, पेय पदार्थ, तरल पदार्थ या फिर खाद्य पदार्थ। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा हमारा धन, ऑप्शन नंबर डी सही है, बिल्कुल सही। अगला, पाली किस धर्म की भाषा थी? तो ये जाएगा दोस्तों बौद्ध धर्म की, तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, यूके त्रिपुरा ने पूछा हुआ कई बार, उर्दू किस भाषा का शब्द है? ये तो आपको आना ही चाहिए। बहुत सारे शब्द उर्दू भाषा के भी हैं, अब आपको उर्दू बताना है उर्दू किस भाषा का शब्द है। अब जैसे हमारी हिंदी है, हिंदी हमारी खुद हिंदी भाषा के भी शब्द नहीं है, हिंदी हमारा खुद हिंदी भाषा का शब्द नहीं है, हिंदी या फारसी भाषा का जो ऑप्शन ए है। बाकी यहाँ पर दोस्तों जो उर्दू हो जाएगा ये हो जाएगा तुर्की भाषा का, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्न में से ओष्ठी व्यंजन है। अभी दोस्तों जीके के प्रश्न भी आने वाले हैं तो बने रहिएगा। अगला, निम्न में से ओष्ठी व्यंजन है। ओष्ठी व्यंजन दोस्तों य र ल व नहीं, ये है अंत्यस्थ व्यंजन। तो ये बनेगा दोस्तों प फ ब भ म, ये बनेगा, ये होंगे हमारे ओष्ठ व्यंजन। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला है अंगु ण न म, तो दोस्तों जो आखिरी है मतलब कि किसी भी वर्ग के पंचमाक्षर, तो ये बताने आपको ये कौन से होते हैं। उसमें बिल्कुल नहीं, सौ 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 अंत्यस्थ व्यंजन अभी हमने देख लिया था, यो र ल व। स्पर्श व्यंजन दोस्तों क से लेकर म तक होते हैं, ये हो जाएगा अनुनासिक व्यंजन, तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला य र ल व किस प्रकार के व्यंजन है, अभी हमने देख लिया था अंत्यस्थ व्यंजन। तो य र ल व, खाली व कैसा है ऑप्शन के हिसाब से, र किस प्रकार का है ये भी बन सकता है, वो अच्छी र, ल पार्श्विक व्यंजन है, बाकी ऑप्शन के हिसाब से बाकी अंत्यस्थ व्यंजन किस तरह से पूछा है वहाँ। अगला है छ त्र ज्ञ और स्र, यहाँ पर है नहीं वो, पर छ त्र ज्ञ और स्र किस प्रकार के व्यंजन है, दोस्तों यह है संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन है, जैसे ज्ञ है तो ये बनेगा जौ धन यो के योग से, इस तरह से तो है त्र धन र के योग से, इस तरह से, फिर ये बनेगा क धन सौ के योग से, तो इस तरह से बनता है। तो इसलिए हो जाते हैं हमारे संयुक्त व्यंजन। अगला है मात्रा के आधार पर, मात्रा के आधार पर हिंदी स्वरों के भेद हैं। अब दोस्तों मात्रा के आधार पर दोस्तों हस्सु और दीर्घ, हस्सु स्वर कौन से, अ ई उ री, बाकी दीर्घ कौन से जो बचे, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? सौंदर्य, वृक्ष, बेकारी या फुफेरा। तो ये बनेगा दोस्तों इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी हमारा। अगला प्रश्न है, किस वाक्य में अच्छा शब्द का प्रयोग विशेषण के रूप में हुआ है? इस तरह के क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में आते हैं तो बहुत से अभ्यर्थी गलत कर जाते हैं उधर पर। तो जो अभ्यर्थी सही करेगा उनका दोस्तों फायदा ही होना है जब अंतिम मेरिट बनती है वहाँ पर। तो किस वाक्य में अच्छा, तुमने अच्छा किया जो आगे, यह स्थान बहुत अच्छा है, अब अच्छा तुम घर जाओ, अच्छा है वह भी आ जाए। अब दोस्तों कुछ हमने इन तीन वाक्य चार वाक्यों को पढ़ा, लेकिन एक जो लगा वो अलग लगा, क्योंकि यह स्थान बहुत अच्छा है, यहाँ पर स्थान की बात बताई गई, यह स्थान बहुत अच्छा है, तो ये हो जाएगा यहाँ पर अच्छा शब्द का प्रयोग विशेषण के रूप में हुआ, तो यहाँ पर हुआ है। बाकी यहाँ पर आप तीनों हमने पढ़ लिए हैं, तो इसका उत्तर का ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, इनमें से एक क्रिया विशेषण है। क्रिया की विशेषता दोस्तों बताते हैं, उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। सत्यवाणी सुंदर होती है, रमेश तेज धावक है, वह काला कुत्ता है या वह धीरे से बोलता है। तो ये हो जाएगा दोस्तों धीरे से, वह धीरे से बोलता है, हो जाएगा हमारा क्रिया विशेषण। अगला दोस्तों अब यहाँ पर जीके के अभी अंत में और आपको उत्तराखंड के प्रश्न देखने को मिलेंगे। अगला प्रश्न है, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब दोस्तों तेईस और चौबीस में टक्कर है, पर ये हो जाएगा अनुच्छेद चौबीस। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है। अनुच्छेद सत्रह दोस्तों ये हो जाएगा अस्पृश्यता का अंत। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी एग्जाम में कई बार बना है, हर जगह बना है। और ये हो जाएगा अनुच्छेद सत्रह अस्पृश्यता का अंत, बाकी इसका सही उत्तर अनुच्छेद चौबीस। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अंतर्गत किस आयु के बालक को किसी खान अथवा अन्य संकट में सेवा में लगाए जाने पर प्रतिबंध है? तो ये हो जाएगा चौदह वर्ष से कम, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्व ग्रहण किए गए हैं। दोस्तों इस प्रश्न को भी आयोग कई बार पूछ चुका है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो ये लिए दोस्तों हमने आयरलैंड से, तो बिल्कुल आपको याद रखना है, नीति निदेशक तत्व लिए हैं आयरलैंड से। अगला है, राज्य के नीति निदेशक तत्वों का उल्लेख भारतीय संविधान के किस भाग में है? दोस्तों ये भाग चार में है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये नागरिकता है, ये मूल अधिकार है, भाग तीन, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर भाग चार।
वर्ड है ना।
अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? तो जाएगा दोस्तों अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन। तो आपको सभी याद रखने हैं क्योंकि हमने सब कुछ जान लिया है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में। प्रश्न एक ही प्रश्न दोस्तों कई तरह से बनता है। यहाँ पर हमने देखा कहाँ से लिए हैं, आयरलैंड से। भाग कौन सा है तो चार है। अनुच्छेद कितना है तो छत्तीस से इक्यावन है। तो बढ़ते हैं आगे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष अध्यक्ष थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? अब दोस्तों एनी बेसेंट और सरोजिनी नायडू दोनों हैं, तो आपको करना है एनी बेसेंट। अगर पूछे कि पहली भारतीय, तब आप करेंगे दोस्तों सरोजिनी नायडू। तो यहाँ पर बनेगा एनी बेसेंट। महत्वपूर्ण है, एग्जाम में प्रश्न बनता है, कई अभ्यर्थी जल्दीबाजी में उत्तर करते हैं और आपको नहीं करना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, वर्ष 1905 के बंगाल विभाजन के समय वाइसराय कौन था? महत्वपूर्ण है, तो लॉर्ड कर्जन बनेगा दोस्तों इसका सही उत्तर, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, गदर पार्टी 1913 के प्रमुख नेता थे। दोस्तों ये हो जाएगा लाला हरदयाल, तो ऑप्शन नंबर बी। अब दोस्तों कुछ उत्तराखंड के वन लाइनर महत्वपूर्ण को प्रश्न को हम देखेंगे और अभी जीके के प्रश्न और आने वाले हैं, तो आप बने रहेगा। तो अगला प्रश्न है यहाँ पर, देवसारी परियोजना किस नदी पर है? बाकी और कोई नदियाँ दी होंगी ऑप्शन में क्योंकि वन लाइनर है। तो देवसारी परियोजना दोस्तों पिंडर नदी पर है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में बन सकता है। अगला, लोहिया हेड जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? तो शारदा नदी पर है, खटीमा में। तो खटीमा उधर उधम सिंह नगर में है। खटीमा का पुराना नाम मकरपुर था। खटीमा में रामडोला मेला लगता है। विधायक भी अभी जो मतलब कि जो मुख्यमंत्री हैं वो भी यहीं से हैं, खटीमा विधानसभा क्षेत्र से। तो ये जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर। अगला, गोरी डैम कहाँ पर है? तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो गोरी डैम दोस्तों ये हो जाएगा हमारा चंपावत में। अब दोस्तों यहाँ पर दो ताल दिए हुए हैं मिलते जुलते कि ये कहाँ है, थोड़ा बहुत इनमें कंफ्यूजन होता है। ब्रह्मा ताल आएगा तो एग्जाम में ये है चमोली में। ब्रह्मा ताल दोस्तों ये हो जाएगा चमोली में है, और ब्राह्मी ताल आएगा तो उत्तरकाशी में है। ट्रैक ऑफ द ईयर इसे घोषित किया गया था ब्राह्मी ताल को, तो ये उत्तरकाशी में है, और ब्रह्मा ताल आएगा तो ये चमोली में, तो महत्वपूर्ण है। तो ब्राह्मी ताल तो आप जरूर याद रखिएगा, ये याद रह जाएगा। तो बाकी ब्रह्मा ताल आप चमोली वैसे भी टिक कर देंगे, तो ये जगह उत्तरकाशी में। अगला प्रश्न है, जीवन ज्योति पुस्तक के लेखक हैं। तो कुछ वन लाइनर और बचे हैं। जीवन ज्योति पुस्तक के लेखक हैं तो ये जगह राजमाता कमलेंदुमती शाह, तो ऑप्शन नंबर कोई नहीं, आदत है, तो कमलेंदुमती शाह हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला है यहाँ पर, प्रथम बार गढ़वाली लेखन हेतु साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। दोस्तों ये दिया गया था कब? 2010 में। महत्वपूर्ण है, बन सकता है एग्जाम में। सुदामा प्रसाद और प्रेमलाल भट्ट को, तो ये आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण है। अगला है, धरती की पीड़ अग्नि आंख, हम लड़ते रहे भुला, ये कविता के लेखक हैं। ये है दोस्तों गिरीश तिवारी गिरदा की। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है, गिरीश तिवारी गिरदा। अगला है उत्तराखंड आंदोलन स्मृतियों का हिमालय पुस्तक के लेखक। ये दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। उत्तराखंड आंदोलन, उत्तराखंड आंदोलन स्मृतियों का हिमालय, तो ये हरीश लखेड़ा की, ये भी बन सकता है एग्जाम में, परीक्षावाणी में मिल जाएगा आपको ये। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये भी आयोग ने पूछा हुआ है, इन्हें भी आपको हल्के में नहीं लेना है। राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब किया गया? दोस्तों 2004 सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, तो ये हो जाएगा जनवरी 2004 में राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन किया गया। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय किसान आयोग का मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों नई दिल्ली में है राष्ट्रीय किसान आयोग का मुख्यालय। अगला प्रश्न है, ये भी प्रश्न आयोग ने पूछा हुआ था, कृषि एवं मूल्य लागत आयोग कहाँ स्थित है? तो कृषि एवं मूल्य आयोग दोस्तों यह कहाँ है? नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों। अगला ही प्रश्न है, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की स्थापना कब हुई थी? आयोग ने प्रश्न पूछा है, हल्के में नहीं लेना है। उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में हो जाएगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर, क्वार्टजाइट निम्न में से किसका कायांतरण है? ये हो जाएगा दोस्तों चूना पत्थर का नहीं है, यह है बलुआ पत्थर का, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी आग्नेय शैल नहीं है? तो ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। बेसाल्ट आग्नेय शैल है, ग्रेनाइट आग्नेय शैल है, गैब्रो ये भी है, ये हो जाएगा डोलोमाइट, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, मेरियाना ट्रंच महासागर में स्थित है, तो किस महासागर में दोस्तों? ये हो जाएगा प्रशांत महासागर में है मेरियाना ट्रंच, तो ऑप्शन नंबर ए। अगला है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर है, तो आपको बचपन से ही पता है प्रशांत महासागर है सबसे बड़ा महासागर। अगला प्रश्न यहाँ पर, सोपान कृषि कहाँ की जाती है? छतों पर, पहाड़ों के ढलानों पर या फिर पहाड़ों के चोटी पर? तो पहाड़ों के ढलानों पर की जाती है। झूम कृषि कहाँ पर की जाती है? उत्तर भारत, दक्षिण पूर्व भारत, दक्षिण पश्चिम भारत नहीं, उत्तर पूर्व भारत, ऑप्शन नंबर ए। अगला दोस्तों कंप्यूटर से प्रश्न है यहाँ पर, डॉट मैट्रिक्स किसका एक प्रकार है? तो दोस्तों ये हो जाएगा प्रिंटर का। अगला प्रश्न है, अक्सर एग्जाम में आता है, सी डी रोम है एक semiconductor memory, memory register, magnetic memory, तो ये बनेगा दोस्तों magnetic memory, option number B. अगला प्रश्न है दोस्तों, कुछ यहाँ पर और उत्तराखंड के वन लाइनर हैं जिन्हें हम देख लेते हैं। उत्तराखंड से निकलने वाला प्रथम देसी पत्र कौन सा था? तो समय विनोद था दोस्तों, निकला था कब? अठारह सौ अड़सठ में। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, समय विनोद निकला था अठारह सौ अड़सठ में, एग्जाम बन सकता है। अगला प्रश्न है, गढ़वाल का पुनर्जागरण का पिता महा किसे कहा जाता है? गढ़वाल पुनर्जागरण का पितामह दोस्तों ये कहा जाता है चंद्रमोहन रतूड़ी को। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, गढ़वाल जन पुनर्जागरण का पितामह चंद्रमोहन रतूड़ी। अगला प्रश्न है, डॉक्टर विलियम मूर क्राफ्ट टिहरी भ्रमण पर किस वर्ष अच्छा विलियम मूर क्राफ्ट ने टिहरी भ्रमण किस वर्ष किया? दोस्तों सुदर्शन शाह के समय किया था छः फरवरी अठारह सौ बीस को। अठारह सौ बीस याद रखिए, फरवरी बहुत मुश्किल हो जाएगा, अठारह सौ बीस याद रखिए, इतने में ही हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, स्वामी राम तीर्थ ने भिलंगना में समाधि कब ली? तो उन्नीस सौ छह में ली थी दोस्तों, दीपावली के दिन उन्नीस सौ छह में। तो भिलंगना में, भिलंगना नदी टिहरी में है, खतलिंग ग्लेशियर से निकलती है। अगला, आर्य समाज के प्रवर्तक स्वामी दयानंद सरस्वती का टिहरी में आगमन कब हुआ? पहली बात ये आर्य समाज के प्रवर्तक स्वामी दयानंद सरस्वती टिहरी में कब आए? तो अठारह सौ पिचासी में आए थे टिहरी में, तो महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड सरकार द्वारा पर्यटन नीति की घोषणा कब की गई? दोस्तों ये की गई थी छब्बीस अप्रैल दो हज़ार एक को। और बाकी आप बताएगा कि लास्ट आखिरी क्वेश्चन है ये, नई पर्यटन नीति कब लागू हुई थी? ये आपको बताना, नई पर्यटन नीति, तो ये जाएगा दोस्तों हमारा, अच्छा ये तो आपको बताना है, नई पर्यटन नीति आपको बताना है। बाकी ये छब्बीस अप्रैल दो हज़ार एक है। दोस्तों ये थे आज के हमारे एक सौ छब्बीस महत्वपूर्ण प्रश्न। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। तो thank you friend, thank you so much.